Apprenticeship का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Apprenticeship ka matlab होता है कि शागिर्दी या शिक्षुता, यानी कि जब कोई भी व्यक्ति जो है वो मान लीजिए आईटीआई या इस तरीके की कोई पढ़ाई करता है जिसको फिर जाकर उसे कंपनीज में जो काम करना होता है, तो वो काम करने का जो एक ट्रेनिंग का कार्यकाल होता है उसको Apprenticeship कहते हैं। यानी कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है जिसने तीन चार साल की या दो तीन साल की जितनी भी पढ़ाई होती है उतनी पढ़ाई की, उसके बाद छः महीने की उसकी on job training kind of thing होती है, यानी कि उसने जो भी काम सीखा है उसे किसी कंपनी में भेजा जाएगा और वहाँ पर वो एक अप्रेंटिस के रूप में काम करेगा, कुछ समय के लिए एक ट्रेनी के रूप में काम करेगा, जिससे कि जो भी उसने सीखा है उसका वो व्यवहारिक जो अनुभव है वो प्राप्त कर सके, तो उसको Apprenticeship कहते हैं। यानी कि Apprenticeship जो है वो एक तरह का ट्रेनिंग कार्यकाल होता है। इसमें अभ्यर्थी को औद्योगिक कार्य के लिए ट्रेन किया जाता है, यानी कि जो भी उसने पढ़ाई की होती है उसको वो प्रैक्टिकली करके फिर कंपनीज में देखता है, तो उसको Apprenticeship कहते हैं। यानी कि जैसे आप ये कहना चाहें कि मैंने क्षेत्र में व्यवहारिक अनुभव प्राप्त करने के लिए प्रशिक्षुता हासिल करने का निर्णय लिया, यानी कि Apprenticeship करने का निर्णय लिया, तो आप कह सकते हैं I decided to pursue apprenticeship to gain hands on experience in the field. I decided to pursue an apprenticeship to gain hands on experience in the field. या अगर आप ये कहना चाहें कि अपनी प्रशिक्षुता या Apprenticeship के दौरान मैंने अनुभवी पेशेवरों से मूल्यवान कौशल सीखे, तो आप कहेंगे during my apprenticeship I learned valuable skills from seasoned professionals.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।